ओम शांति। आज 16 जनवरी 2024 है। बाबा ने हम बच्चों को याद दिलाया कि बच्चे, तुम अभी वनवाह में हो और अगर वनवाह में हो तो तुम्हें कौन सा शौक नहीं रखना है। वो शौक है अच्छा अच्छा खाना खाना, अच्छा अच्छा पहनना। ये शौक हम में ना हो। हमारा ध्यान, हमारा अटेंशन पढ़ाई पर हो और अपने कैरेक्टर्स को सुधारने पर हो। प्यारे बाबा ने हम बच्चों को आज वरदान दिया, बातों रूपी बादलों को देख घबराने के बजाय सेकंड में क्रॉस करने वाले सिद्धि स्वरूप भव। बाबा ने हमें सिद्धि स्वरूप का वरदान दिया। लेकिन कई बार बातें आ जाती हैं, व्यर्थ आ जाता है और वो बादल के समान होता है। आपने अनुभव किया होगा कि कई बार दिन में ऐसे काले बादल आ जाते हैं मानो रात्रि हो गई हो, शाम हो गई हो। हमें अगर ये मालूम नहीं है कि वहाँ सूरज चमक रहा है, ये केवल बादल हैं, तो हम उसे रात्रि समझ बैठेंगे। इसी प्रकार जब हम बाबा को भूल जाते हैं, बाबा को सामने नहीं रखते, ज्ञान सूर्य की किरणों के नीचे नहीं होते और व्यर्थ और दूसरी बातों के बादलों को ध्यान देने लगते हैं, व्यर्थ चिंतन करते हैं या ऐसी सुंदर बातें बनाने लगते हैं, तो वो हमें उलझा देता है, हमारी अपनी मंजिल से दूर कर देता है, हमें सिद्धि स्वरूप भी बनने नहीं देता। बाबा ने हम बच्चों को कहा है कि हमें सेकंड में इन काले बादलों को क्रॉस कर लेना है और यही सिद्धि स्वरूप बनना है। अर्थात अपने रजिस्टर को व्यर्थ से मुक्त रखना है, बातों को नहीं देखना लेकिन बाप को देखना है, ज्ञान सूर्य को देखना है। ओम शांति।